अस्सलाम वालेकुम and welcome to another video. आज की वीडियो में आप जानोगे कि आप लोग अपने income tax return of 2021 किस तरह से फ़ाइल कर सकते हैं। मैं इस वीडियो में आपको वो पूरा तरीका बताऊंगा जिसको फॉलो करके आप अपनी Tax Return बिना किसी दुश्वारी के फ़ाइल कर लेंगे और आपको मज़ीद कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। Tax Return File करने से पहले आपको कुछ बातों को समझना बहुत ज़रूरी है ताकि आप लोगों को अपने Tax Return File करते वक्त किसी दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। सबसे पहली चीज़, आपको Tax Return File करने के लिए कुछ documents की ज़रूरत होती है। वो कौन से documents हैं ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो को लाजमी देखें। इसमें Salary Person, business person, AOP वगैरह के हवाले से जो भी documents दरकार हैं उनकी डिटेल से बात की गई है। इस वीडियो का लिंक वीडियो में ऊपर राइट साइड पे या नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है। दूसरी बात, इस वीडियो को स्किप मत करें। अगर अभी आपके पास वक्त नहीं है तो जब आप लोग फ्री हों तब देख लेना। आप लोगों को इस बात को लाजमी समझना चाहिए कि वीडियो स्किप करने से आप लोग बहुत दफ़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर देते हैं और फिर कमेंट्स में वो बात पूछ कर आपको रिप्लाई का वेट करना पड़ता है। तीसरी बात, अगर आपका NTN अभी तक नहीं बना हुआ तो आपको पहले NTN बनवाना पड़ेगा, उसके अंदर 181 फॉर्म को तरीके से फिल करना पड़ेगा और फिर उस सब के बाद आप अपनी Tax Return को फाइल करना शुरू करेंगे। NTN for Salary and business person के लिए इस वीडियो को देखें, इसका लिंक भी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगली बात यह कि मेरी हमेशा से यही कोशिश होती है कि मेरी वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन डिटेल से पता लग जाए ताकि फिर आपको मज़ीद क्वेश्चन पूछने की ज़रूरत ना पड़े। इसलिए वीडियो थोड़ी सी लंबी होती है, मगर मैंने नीचे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के टॉपिक्स के लिए टाइम स्टैम्प्स दी हुई है। आप अपनी मर्ज़ी का टॉपिक वहाँ से चूज़ करके देख सकते हैं। फिर भी इस सब के बावजूद अगर आपको कोई सवाल हो जिसका जवाब इस वीडियो में आपको ना मिले तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में या फिर आप हमारे फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पेजेस को लाइक एंड फॉलो कर लें और फिर वहाँ पर आप डायरेक्ट बात करके अपना सवाल या अपना मसला डिस्कस कर सकते हैं। ये वीडियो Salary Person के बारे में है। नेक्स्ट वीडियो में business person, non resident Pakistani person, traders, freelancers वगैरह की Tax Return File करने का पूरा तरीका भी आपको इसी legalversity चैनल पर मिलेगा। तो इसलिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से आपको कोई भी नुकसान नहीं होने वाला, और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आपको ऐसी तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए अब Tax Return 2021 File करना शुरू करते हैं। सिंपली आप अपना ब्राउज़र ओपन कर लें और यहाँ पर लिखें IRIS login. जैसे ही आप ये लिखेंगे तो सबसे पहले आ जाएगा लॉगिन Tax पेयर। इसी लिंक को आपने ओपन कर लेना है। ये आ जाएगा यहाँ पे जिसका मेन पेज है FBR के IRIS website का।
यहाँ पे आपने अपना एन आई सी नंबर और पासवर्ड से लॉगिन कर लेना। जैसे ही आप लॉगिन का बटन दबाओगे तो आप आ जाओगे अपने आई आर आई एस के डैशबोर्ड में। यहाँ पे आके लेफ्ट साइड पे देखें तो ये चार से पाँच हेडिंग्स होंगी, जो कि ड्राफ्ट, इनबॉक्स, आउटबॉक्स और कंप्लीटेड टास्क है। अगर तो आपने इससे पहले भी अपनी Tax Return फाइल की हुई है तो यहाँ पे आपको कंप्लीटेड टास्क में वो पिछली रिटर्न्स नज़र आ जाएंगी। अगर आप फ्रेश हैं या पहली दफ़ा कर रहे हैं तो सबसे पहले तो आपको अपना NTN बनाना चाहिए, जो मैंने पहले भी आपको बताया कि उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। और उसके बाद अगर आप Salary Person हैं तो यहाँ आपके पास दो ऑप्शंस होंगी। सबसे पहले यहाँ पे आएँ तो देखें यहाँ पे यह है डिक्लेरेशन टैब, इसको आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे है ये salary for individual classic view और एक ये है नॉर्मल रिटर्न। ये जो ऊपर वाला हेड है salary for return individuals classic view, ये एक सिंपल एक सादा सा फॉर्म है जिसमें कोई ज़्यादा ट्रांजैक्शंस नहीं है। जो एक सिंपल पर्सन है जो सिर्फ Salary लेता है उसकी ज़्यादा कोई ट्रांजैक्शंस नहीं है, बस वो सिंपल से अपने वेल्थ रखता है। तो उस सिंपल पर्सन के लिए आपको यही salary for return individuals ये चूज़ करना चाहिए। मगर अगर आपके बैंक ट्रांजैक्शंस भी हैं, आपके पास प्रॉपर्टी भी है, उस पर आप Tax भी देते हैं, अगर इस तरह का आपका कोई केस है तो आपको भी नॉर्मल रिटर्न लेनी चाहिए। और एक बार लाजमी याद रखिए कि जो कैलकुलेशंस मैं यहाँ पे इस नॉर्मल रिटर्न में करूँगा सेम इसमें फॉलो होगी, इसमें कोई रत्ती बराबर भी चेंज नहीं होगा। लिहाजा आप मेरे ये नॉर्मल रिटर्न वाले फॉर्म को लेके Salary for individuals के लिए भी अप्लाई कर सकते हो हंड्रेड परसेंट, इसमें कोई फ़र्क नहीं आएगा। मैं इसको इसलिए सजेस्ट करता हूँ कि यहाँ पे एक ही फॉर्म में बंदा मल्टीपल किस्म के काम ले लेता है इससे। तो मैं ये नॉर्मल रिटर्न वाला फॉर्म चूज़ करता हूँ। यहाँ पे आके सबसे पहले हमेशा की तरह आपने पीरियड चूज़ करना है। यहाँ पे हम लिखेंगे 2021, सर्च करेंगे तो ये पीरियड आ गया फर्स्ट जुलाई 2020 से 30 जून 2021। इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लें और अभी आपके सामने ये फॉर्म ओपन होके आ गया। जैसे ही आप यहाँ पे आएंगे तो सबसे पहले अगर तो आप न्यू हैं तो फिर तो आपको कोई इशू नहीं है, आपने कहीं नहीं जाना। लेकिन अगर आपने इससे पिछले साल में भी Tax Return फाइल की थी और अब आप दोबारा नेक्स्ट ईयर की कर रहे हैं तो यहाँ पे देखें ये आपको एक बटन मिलेगा इंपोर्ट प्रीवियस रिटर्न, इसको दबाएं तो यहाँ पे देखें आप तो ये नीचे अपने वेल्थ स्टेटमेंट में आएँ तो यहाँ पे देखें पर्सनल एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़। ये यहाँ पे इसलिए शो हो रहा है क्योंकि मैं जिस पर्सन का ये कर रहा हूँ इन्होंने पिछले साल भी सबमिट की थी और अभी भी इन्होंने की दोबारा करनी है। लेकिन मैं यहाँ पे इन वैल्यूज़ को ख़त्म कर रहा हूँ ताकि मैं आपको एक फ्रेश लुक के साथ बता सकूँ कि आपने किस तरह से करनी है। और नेक्स्ट ईयर का तरीका तो मैंने आपको बता ही दिया है कि आपने यहाँ पे आते साथ ही ये इंपोर्ट प्रीवियस रिटर्न का बटन दबाना है, ये वैल्यूज़ आपके यहाँ पे इंपोर्ट होके आ जाएंगी। आपने जस्ट उनको अपने करंट ईयर जो न्यू ईयर या जिस जैसे 21 का आप कर रहे हो इसके साथ उनको रिप्लेस करना है और आपका काम हो जाएगा। बाकी मज़ीद डिटेल्स मैं आपको वीडियो में साथ साथ बताता रहता हूँ। यहाँ पे आके इसको कैलकुलेट कर दें, ये यहाँ से ख़त्म हो जाएंगी। एक्सपेंसेस में कुछ नहीं है। ये देखिए यहाँ पे ये पिछले साल का, इसको यहाँ पे रहने दें, इसका मैं आपके साथ साथ चल के बताता हूँ। या चलिए इसे भी ख़त्म कर देते हैं, टोटल नए सिरे से हम काम शुरू करते हैं ताकि आपको सही से समझ आ सके।
चलिए सबसे पहले ये एम्प्लॉयमेंट वाले टैब पे चलते हैं और यहाँ पे हम अपनी Salary एंटर करके इसको स्टार्ट करते हैं। ये रिटर्न Salary Persons के लिए है, Teachers के लिए है, चाहे वो प्राइवेट है, चाहे वो Government है, या वो Salary Person Government का है या प्राइवेट का है, दोनों के लिए ये बिल्कुल सेम एप्लीकेबल है। यहाँ पे देखें तो सबसे पहले ये कहता है पे वेजेस एंड अदर रिम्यूनरेशन, यानी यहाँ पे आपने अपने पूरे साल की Salary यहाँ पे एंटर करनी है, पूरे साल की ग्रोस Salary, नेट Salary नहीं, ग्रोस Salary जो है वो आप अपने यहाँ पे एंटर करेंगे। मैंने इनकी एंटर की जितनी बनती है, इसको आपने दो दफ़ा कैलकुलेट दबाना तो ये अपने रिस्पेक्टिव हेड में आ जाएगा। नेक्स्ट है अलाउंसेस, ये फ्लाइंग और सबमरीन वालों के लिए ये आप ना ही करें। फिर है एक्सपेंडिचर रीइंबर्समेंट, अगर कोई आपका रीइंबर्समेंट हुआ एक्सपेंडिचर ऐसा जो आपके डिपार्टमेंट ने आपको दिया है तो आप एंटर कर सकते हो। उसके बाद ये नीचे वाला जो हेड है प्रॉफिट इन ल्यू ऑफ, ये बेनिफिशियल है, यानी ये इसलिए है, इसको मैं सिंपल ये बताता हूँ आपको, यानी अगर आपके डिपार्टमेंट में आपको कोई बोनस मिल जाता है, कोई इनाम मिल जाता है, इनामी रकम मिलती है, तो उसको आप लेके यहाँ पे एंटर करोगे, ठीक है। और यहाँ पे एक ट्विस्ट है, वो ट्विस्ट ये है, जैसे ही वो आप टोटल अमाउंट यहाँ पे एंटर करोगे, ये जितनी भी अमाउंट होगी इसको आपने ये टोटल अपनी अर्निंग में से माइनस करना है। यानी मैंने नीचे ये ट्वेंटी थाउजेंड लिखा है, ऊपर सात, सात लाख सतासी हज़ार थी, तो ये मैं ट्वेंटी इसमें से माइनस करके सात लाख सड़सठ हज़ार इस पर यहाँ पर लिख के इसको कैलकुलेट करूँगा, क्योंकि ये जो Salary होती है ये एक्चुअली आपकी इस Salary में भी शामिल होती है, तभी वो आपकी एक टोटल Salary बनती है। ये देखें ये वापस टोटल सात लाख सतासी ऊपर शो कर रहा है। ये करने के बाद, Salary एंटर करने के बाद अब बारी आती है नेक्स्ट प्रॉपर्टी टैब की। ये प्रॉपर्टी टैब में यानी ये उन लोगों के लिए है जिनकी Salary के अलावा कोई प्रॉपर्टीज़ भी हैं, कोई रेंट लेते हैं। ये देखें डिपॉजिट अंडर कॉन्ट्रैक्ट यानी सेल प्रॉपर्टी की, उससे कोई बेनिफिट आया है, ये रेंट प्रॉफिट मिला है या रिसीव है उनको किया है, ये देखें सारा, तो वो उनके लिए है। ये वो लोग यहाँ पे अपनी एंट्रीज जो है वो एंटर करेंगे। उसके बाद उस प्रॉपर्टी की सेल वगैरह पर अगर कोई डिडक्शन हुई है सारी, वो किस हेड में हुई है, ग्राउंड रेंट की सूरत में हुई है, इंश्योरेंस प्रीमियम हुआ है प्रॉपर्टी के अगेंस्ट कोई वो, तो वो अपनी फिगर्स यहाँ पे डिडक्शन वाले काम में जो उनसे गया है यानी उनका जो कटा है वो डिडक्शन वाले कॉलम्स में लिखेंगे, और जो उनको हासिल हुआ इस पूरे साल में यानी फर्स्ट जुलाई 2020 से लेके थर्टी जून 2021 तक, वो यहाँ पे इसमें एंटर कर देंगे टोटल करके पूरे बारह महीने का। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे बिजनेस वाला टैब है, ये आपका रेलिवेंट नहीं है। ये कैपिटल एसेट्स वाला है, ये भी आपके रेलिवेंट नहीं है। ये अदर सोर्सेज में है रिसिप्ट एंड डिडक्शन, यानी कुछ डिपार्टमेंट ऐसे हैं अपने पाकिस्तान में, जैसे एजुकेशन या Teachers को देखें तो Teachers का एक बहबूद फ़ंड बना होता है और हर महीने उनकी Salary से बहबूद फ़ंड में कुछ रकम कट जाती है, जो उनकी बच्चियों की शादी पे या उनके किसी ज़रूरी काम, जो ऐसा काम जो उनके लिए लगे भी है बहबूद में आता है, तो उसके लिए उनको देते हैं। अगर आपके पास वो पैसे मिले हैं कोई आपको जितने भी हैं, वो आप इसके सामने एंटर कर देंगे।
फिर नीचे नेक्स्ट आता है प्रॉफिट ऑन डेट, यानी कोई आपका प्रॉफिट ऑन डेट बना है किसी बैंक में, आपका नेशनल सेविंग्स में है या किसी में है, वो आपने कितना हासिल किया वो इसके सामने आ जाएगा। फिर ये ग्राउंड रेंट्स हैं जैसे मैं पहले बताया। फिर एनुइटी या पेंशन है, यानी अगर आप रिटायर्ड Person हैं तो वो अपनी पेंशन वगैरह यहाँ पे मेंशन करेंगे। और ये रिटायर्ड Persons के लिए भी मैं पिछली वीडियो 2020 की बनी हुई है, आप वो देखना चाहें तो दे सकते हैं, और 2021 की भी बहुत जल्द इसी चैनल पे आपको मिल जाएगी। ये लिखने के बाद इसको हम क्लोज़ करते हैं और ये फॉरेन सोर्सेज एंड एग्रीकल्चर पर चले जाते हैं। फॉरेन सोर्सेज से यहाँ ये मुराद है भी आपका कोई कज़न, कोई भाई बाहर बैठा है, वो आपको हर महीने हर छः महीने बाद जैसे भी वो आपको जो पैसे भेजता है वो आपने लेके ये इसमें एंटर करना है। यानी foreign property income loss, foreign business से जो पैसे आए हैं, ये प्रॉपर्टी से है, ये बिज़नेस से है, ये कैपिटल गेन यानी कोई बिज़नेस कर रहे हैं जो टोटल कैपिटल इन्वेस्ट किया था और उस टोटल कैपिटल पे आपके अगेंस्ट कोई पैसे मिले हैं, आपको बेनिफिट मिला है तो वो है। और ये अदर सोर्सेज है, यानी बिज़नेस और प्रॉपर्टी के अलावा कोई बाहर से आपको पैसा आ रहा है तो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। और ये है फॉरेन Salary Income, यानी अगर आप Government एम्प्लॉई हैं फिर तो ये आपके रेलिवेंट है ही नहीं ना, क्योंकि आप बाहर जॉब कर ही नहीं सकते, आप तो इवन पाकिस्तान में भी अपनी Salary के अलावा कोई दूसरा काम नहीं कर सकते, तो ये आपके रेलिवेंट नहीं होगा। इसके बाद नीचे ये एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर Income में आपकी टोटल यानी जो ज़मीन है वो कितने की है और उसकी टोटल मालियत कितनी बनती है वो आप यहाँ पे लिखोगे। लेकिन मैं यहाँ पे ये सजेस्ट करूँगा कि आप एग्रीकल्चर वाले टैब में लिखने के बजाय नीचे हम जब ये वेल्थ स्टेटमेंट बनाएंगे तो हम ये उसमें डिक्लेयर करें, क्योंकि एग्रीकल्चर Income एक तरह से आपका एसेट होता है तो उसको एसेट में ही डिक्लेयर करना चाहिए, यहाँ पे डिक्लेयर नहीं करना चाहिए। तो सिंपली हम इसको भी क्लोज़ करते हैं और आ जाते हैं नीचे ये Tax चार्जेबल एंड पेमेंट्स में। अच्छा, यहाँ पे आके जो सबसे पहले हेडिंग है वो आपने आना है इधर एडजस्टेबल टैक्सेस में। ये ऊपर वाले हेड्स इसको देख लेते हैं, फिर मैं आपको समझा देता हूँ ये क्या है। डिडक्ट डिडक्टेबल अलाउंसेज है ये पहला हेड, इसमें यह है ज़कात, workers welfare, profit on debt, educational expenses, number of children paid, यानी ये वो सारे वो एक्सपेंसेस हैं, यानी आपका डिपार्टमेंट आपसे अगर कोई ज़कात कट करता है तो आप वो यहाँ पे लिखेंगे। वर्कर्स वेलफेयर फंड में आपकी हर Salary, हर मंथ Salary में से कुछ हिस्सा जाता है तो वो उसके सामने आ जाएगा। कोई प्रॉफिट ऑन डेप्ट यानी आपकी कंपनी ने कहीं पे कोई इन्वेस्ट किया हुआ और आप भी उसमें इन्वेस्टर हैं और उस पर आपका कोई डेप्ट कटता है या आपको मिलता है इसमें कुछ, तो वो आप इसके अगेंस्ट लिख देंगे। फिर नीचे एजुकेशनल एक्सपेंसेस है और उसके बाद ये children for whom tuition fees is paid, यानी कोई ऐसा अलाउंसेज है जो आपको पे किया जा रहा है आपके बच्चों की ट्यूशन फ़ी पे करने के लिए, तो वो आप टोटल यहाँ पे लिख देंगे। फिर नीचे ये चैरिटेबल डोनेशन है, यानी आपका डिपार्टमेंट आपको कहता है कोई चैरिटी करो तो वो अलाउंसेज उसके लिए आपको मिलते हैं तो वो आप यहाँ पे लिख दें। मुझे नहीं लगता अभी इस तरह का अलाउंसेज कोई पाकिस्तान में है, तो सो इसको आप ऐसे ब्लैंक ही छोड़ दें। इसके बाद ये Tax चार्जेबल और Tax डिडक्शन इतना ख़ास अहम नहीं है। सबसे अहम यहाँ पे Salary Person, चाहे वो प्राइवेट है, Government है, चाहे वो Teacher है, तो उसके लिए ये है एडजस्टेबल टैक्सेस। यहाँ पे आ जाना आपने।
और यहाँ पे आके सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट हेडिंग है यहाँ पे वो ये है salary of employee under section 149, यानी टोटल Salary जो आपको एक साल की मिली है वो अगर टैक्सेबल है यानी 6 लाख से ऊपर है तो फिर आपने जो आपकी अमाउंट 6 लाख से ऊपर होगी उसका 5% जो होता है वो यहाँ पे आपने आपका Tax बनेगा। मिसाल के तौर पे अगर आपकी Income 6 लाख यानी 7 लाख रुपए आपकी Income और टैक्सेबल Income है 6 लाख, ऊपर वाला जो 1 लाख है ना उसका 5% आपका Tax बनता है जो कि बनेगा 5,000, तो आप वो यहाँ पे लिख देंगे। अभी मैंने जो अपनी Income डिक्लेयर की थी उस हिसाब से इसका बनता था 9386, ठीक है। अभी मैं इसको आपको करके दिखाता हूँ, ये बिल्कुल एक्यूरेट है। मैंने यहाँ पे किया, ये एंटर हो गया। और यहाँ स्क्रीन पे मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ जिसमें आप देख सकते हो कि यहाँ पे कितनी Income पे कितने Tax बनता है। आप उस हिसाब से अपने स्लॉट देख के अपना Tax उसमें डिक्लेयर कर सकते हैं। मज़ीद यहाँ पे teachers के लिए एक और बात बताता जाऊँगा, 2020 में जो teachers को Tax रिडक्शन पड़ता था 40% का, उसको कम करके 25% कर दिया गया था। अभी मिसाल के तौर पर अगर उनका Tax यहाँ पे बनता है 100 रुपया, तो जो Teacher हजरात है वो यहाँ पे 75 लिखेंगे क्योंकि 25% उनको Tax माफ़ है। तो अब मैं यहाँ पे अपने वैल्यूज़ जो है वो दोबारा लिख लेता हूँ और एक सौ दोबारा से कैलकुलेट कर देते हैं। अभी देखें नेक्स्ट आपने इसके नीचे आ जाएंगे तो ये मुख्तलिफ़ किस्म की Tax डिडक्शंस हैं। मिसाल के तौर पर ये विड्रा फ्रॉम बैंक पे है, यानी आपने कोई बैंक ट्रांजैक्शन की है तो उसके अगेंस्ट बैंक ने जो कटिंग की है आपके पैसों की वो आएगी इसके आगे। फिर मोटर व्हीकल है, ये देखें यहाँ पे मोटरसाइकिल ख़रीदी उस पर कुछ Tax आया तो वो लिखेंगे आप सिंपल यहाँ पे। ये प्राइवेट व्हीकल के अगेंस्ट है। फिर ये इलेक्ट्रिसिटी बिल्स के लिए काफ़ी हेड है। फिर ये टेलीफोन के अगेंस्ट जो Tax कटा वो आएगा यहाँ पे। फिर नीचे ये इंटरनेट बिल्स, फ़ोन यूनिट्स, यानी वो ये वो सारे हेड है जिनको आप बड़े आसानी से पढ़ सकते हो। मिसाल के तौर पर देखें हर हेड के आगे ये नंबर लिखा हुआ है दो सौ छत्तीस वन सी। अभी आपने इसको प्रॉपरली समझने के लिए एक और तरीका जो मैं बताता हूँ वो ये है कि आपने यहाँ पे साइड पे मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है इस Income Tax रूल्स 2022 को डाउनलोड करने का। आप इसको डाउनलोड करके सिंपली यहाँ पे आके अपने कंट्रोल प्लस एफ दबाना है और यहाँ पे मिसाल के तौर पर मैं लिख देता हूँ कोई आर्टिकल एक, यानी मैंने इसके बारे में समझना, यहाँ पे ऊपर देखें मैंने लिखा 81A और जैसे मैं इसको प्रेस करूँगा ये यहाँ पे सर्च करके मुझे डायरेक्ट उस आर्टिकल पर ले जाएगा और इसको आप बड़े आसानी से यहाँ पे समझ सकते हो भी इस आर्टिकल एक्चुअली मतलब क्या है, ये हमसे क्या डिमांड करता है और इस हेड में हमने एक्चुअली क्या चीज़ डिक्लेयर करनी है। ये एक सिंपल सा तरीका है, मैंने सोचा आपको भी बता दूं कि किस तरह से आप इन हेड्स को समझ सकते हो और अपने रिटर्न को बिल्कुल प्रॉपरली फाइल कर सकते हो। चलिए वापस चलते हैं उस स्क्रीन पे। ये वाला हेड करने के बाद अभी हमने एडजस्टेबल टैक्सेस डिक्लेयर कर दिए हैं। नीचे आ जाएं तो ये है फाइनल फिक्स्ड, इसमें कुछ इतनी खास एंट्री नहीं होगी क्योंकि अभी हमने मज़ीद कुछ एंट्री नहीं की विद होल्डिंग Tax, बैंकिंग की या किसी तरह किसी और सेक्टर की। अगर उसकी करते हैं फिर उसके रिलेटेड हेड्स यहाँ पे बने हुए हैं तो फिर उनमें वैल्यू आती है तो फिर बंदा उसको डिस्कस करता है। अभी उसमें नहीं आ रहा है, मज़ीद जब आगे बिजनेस की या मैं ट्रेडर्स की बनाऊंगा तो उसमें आएगी, तो उसमें मैं आपको ये पूरी तरह से एक्सप्लेन कर दूंगा। चलिए वापस कंप्यूटेशन पर चलते हैं।
यहाँ पे आके देखें, मैंने आपको बताया था मेरा बनता है तिरानवे सौ छियासी रुपये, और नीचे देखें तो ये देखें विद होल्डिंग Tax में ये प्रॉपरली आ गया। अगर मैं इसको चेंज करता, कम लिखता या ज़्यादा लिखता, तो या तो ये नीचे, ये देखें नीचे रिफंड Income में आ जाना था रिफंडेबल में, और या फिर ये एडमिटेड Income Tax में आ जाना था इसने। अगर तो ये एडमिटेड Income Tax में आ जाए तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया है। आप एडमिटेड Tax किस तरह से पे कर सकते हो मोबाइल के थ्रू और डेस्कटॉप के थ्रू, दोनों किस्म की वीडियो मौजूद है, आप उसको देख सकते हैं। सिमिलरली ये रिफंडेबल, सिमिलरली इसी तरह से ये रिफंड, इसी तरह से ये जो रिफंडेबल Income Tax है इसके लिए भी वीडियो मौजूद है, ऊपर लिंक आ रहा होगा आपके और नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपका रिफंडेबल Income Tax आ रहा है तो आपने उसको किस तरह से क्लेम करना है उसकी वीडियो भी मौजूद है, आप उसको अच्छे से देख के समझ के अपना रिफंड भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे ये बिल्कुल तिरानवे छियासी आने का मतलब यही है कि ये मेरा Income Tax जो है वो पाँच परसेंट यानी मेरी जो छः लाख से ऊपर Income है उसका पाँच फ़ीसद पूरा पूरा बनता है, इसलिए यहाँ पे ये विद होल्डिंग Tax में आ गया और ना ही एडमिटेड में शो हुआ है ना ही रिफंड में। I hope कब आपको इस चीज़ की समझ आ गई होगी। चलिए अभी हम चलते हैं अपनी वेल्थ स्टेटमेंट फाइल करने। तो वेल्थ स्टेटमेंट में चलते हैं, सबसे पहले पर्सनल एक्सपेंसेस की बात करते हैं, फिर हम करेंगे यहाँ पे पर्सनल एसेट्स की बात, और फिर एंड में हमने इनको रिकनसाइल करना है। मैंने वैल्यू सारी ख़त्म कर दी थी ताकि आपको मैं अच्छे से समझा सकूँ कि आपने इनको कैसे डिक्लेयर करना है। यहाँ पे पर्सनल एक्सपेंसेस में आ जाएँ तो सबसे पहले ये ऊपर देखें तो यहाँ पे है ये व्हीकल मेंटेनेंस का, फिर है वाटर का, गैस का, टेलीफोन, मेडिकल, ये सभी हेड्स। मैं तो हमेशा यही सजेस्ट करता हूँ कि आप लोग अपना हिसाब रखा करें साल का, और फिर यहाँ पे इनके रेलिवेंट हेड्स में सारे एक्सपेंसेस लिखा करें। मोस्टली क्या होता है यहाँ पे हम नीचे डिक्लेयर कर देते हैं मैक्सिमम वैल्यू, यानी इतना अंदाजे के तौर पे, वो भी ठीक है किसी हद तक, लेकिन अगर आपके पास अपना रिकॉर्ड होगा तो वो ज़्यादा बेटर होगा। चलिए यहाँ पे मैं यहाँ पे इनके एक्सपेंसेस लिखता हूँ। सबसे पहले ये आ जाता है व्हीकल मेंटेनेंस में आ जाते हैं सबसे पहले, तो इनका बनता है, उसको लिख के आपने कैलकुलेट करना है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है इनका वाटर का, वाटर में हम लिख देते हैं इनका वाटर वाला, ये नीचे वाला है, वाटर वाला में आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट इनका मेडिकल का, मैं मेडिकल में लिख देता हूँ। नेक्स्ट इनका हेड बनता है एजुकेशनल एक्सपेंसेस में, इन्होंने एजुकेशनल एक्सपेंसेस किए हुए हैं तो वो जितने हैं मैं इसमें लिख देता हूँ, आप सबने अपने हिसाब से लिखना है। फिर ये फंक्शन ऑफ गैदरिंग्स के आ जाते हैं। नेक्स्ट आ जाता है अदर पर्सनल, यानी इसके अलावा जो आपको रैंडमली याद हो भी मेरा इतना खर्चा हुआ है, वो टोटल आप लेंगे और उसको यहाँ पे आप डिक्लेयर कर देंगे। जैसे मैंने किया और इसको कैलकुलेट किया टोटल, तो ये मेरा टोटल एक्सपेंस बन गया इस साल का। अभी मैंने इसके अगेंस्ट अपने वेल्थ जो है वो उसको डिक्लेयर करना है, यानी अपने एसेट्स को।
उसके लिए वापस ये एसेट्स एंड लाइबिलिटी वाले पे आएंगे, इसको क्लिक करें, ओपन कर लें और यहाँ पे अब हमने डिक्लेयर करने हैं अपने एसेट्स। आपको जैसे मैंने पहले बताया था भाई अगर आपकी एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी है तो उसको आपने यहाँ पे डिक्लेयर करना है। इसके लिए आपने ये सामने वाला जो प्लस आइकन बना है इसको क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखेंगे ऊपर एड्रेस और नीचे लिखेंगे आप कंटेंट, जैसे वो प्लॉट है या वो कितने यार्ड का है, स्क्वायर यार्ड का है, मरले का है, कुछ भी लिख के जैसे ही आप ओके करेंगे तो यहाँ पे एक खाली कॉलम बन के आ जाएगा, उसमें ज़ीरो लिखा होगा, आप उसको अपनी वैल्यू के साथ रिप्लेस कर दें, वो एंटर हो जाएगा। सिमिलरली ये कमर्शियल एंड इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी के बारे में है, अगर आप जॉब करते हैं उसके बावजूद आपकी दुकानें भी हैं, आपके कुछ घर वगैरह भी हैं इसके अलावा, तो उसकी आप टोटल वैल्यू यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हो। फिर ये बिज़नेस कैपिटल है, ये तो आपके रिलेटेड नहीं होगा क्योंकि बिज़नेस करने की इजाज़त नहीं, लेकिन फिर भी अगर आप लोग कर रहे हो बिज़नेस तो आप बिज़नेस कैपिटल में अपना जो टोटल कैपिटल आपने बिज़नेस पे इन्वेस्ट किया है तो उसको यहाँ पे लिख सकते हैं। नीचे ये है इक्विपमेंट नॉन बिज़नेस, यानी कोई ऐसा इक्विपमेंट पड़ा होता है घर में जिसकी वैल्यू होती है लेकिन वो बिज़नेस के काबिल नहीं होता, तो वो ये वो चीज़ है सारी। नेक्स्ट ये एनिमल है नॉन बिजनेस, यानी घर पे आपके जानवर है, मुर्गियाँ हैं, बत्तखें रखी हुई हैं आपने, खरगोश हैं, तो उनकी जो वैल्यू बनती है वो आप यहाँ पे लिखते हैं। उसके बाद ये इन्वेस्टमेंट, यानी अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट की हुई है अपने नेशनल सेविंग्स में, आपके पास बॉन्ड्स हैं, सर्टिफिकेट्स हैं, तो उनकी जो टोटल वैल्यू आपकी बनती है वो ये सामने वाला स्टार का बटन दबा के इसको ओपन करें, यहाँ पे वो अपना बैंक अकाउंट नंबर लिखें, उसके बाद उस अकाउंट के अगेंस्ट आपने क्या क्या चीज़ें ली हुई हैं उसको यहाँ पे डिक्लेयर कर दें। फिर आ जाता है मोटर व्हीकल नॉन बिजनेस, यानी अगर आपके पास मोटरसाइकिल है और आप ऑन करते हैं उसको, तो वो उसको भी सेम आपने यहाँ पे डिक्लेयर करना है। ये प्लस वाला आइकन दबाएंगे, यहाँ पे उसका रजिस्टर नंबर, उसका सारा कुछ आ जाएगा, वो उसको आप यहाँ पे लिख देंगे। ये वाला ये यानी ई टी रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा, नीचे मेक मॉडल, इंजन कैपेसिटी, ये सारा कुछ आ जाएगा, इसको आप यहाँ पे लिख के और फिर इसी तरह से एक खाली कॉलम बन जाएगा, उसमें आप उसकी टोटल वैल्यू पचास हज़ार की है, साठ हज़ार की है, उसको आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आ जाता है ये प्रीशियस पोजेशन। प्रीशियस पोजेशन से मुराद है आपके ऑर्नामेंट्स, यानी गोल्ड, डायमंड, सिल्वर, जितनी भी आपके पास पड़ी हो, दो तोला, दस तोला, उसकी वैल्यू आपने करंट जिस साल में आप कर रहे हो उस साल की मार्केट वैल्यू के लिहाज से आपने यहाँ पे डिक्लेयर करनी है। ठीक हो गया। नेक्स्ट है ये हाउस होल्ड इफेक्ट, यानी हाउस होल्ड इफेक्ट के बाद घर पे यूज़ होने वाली चीज़ें और उनकी कीमत, क्योंकि उनकी भी तो कीमत होती है, वो विदाउट कीमत तो नहीं होती, तो इनकी बनती है इतनी, मैंने इनको यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया, कैलकुलेट किया, हो गया। नेक्स्ट है पर्सनल आइटम। पर्सनल आइटम से मुराद है आपकी कुछ ऐसी चीज़ें घर पे, इसी तरह से हाउस होल्ड इफेक्ट की तरह ही कुछ पर्सनल आइटम्स होती हैं जो बंदा बिजनेस में इन्वेस्ट नहीं करता लेकिन वो कीमती होती हैं, उसको आप यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आ जाती है ये cash non business. Cash non business को इन सिंपल लैंग्वेज हम कह देते हैं कैश इन हैंड, यानी जो आपके पास बैंक में पड़ा है या आपके पास घर में पड़ी है अमाउंट, उसको कैश इन नॉन बिजनेस या कैश इन हैंड कहते हैं। मैं इनकी वैल्यू यहाँ पे डिक्लेयर कर देता हूँ, ये सारी कर दी। उसके बाद नीचे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे वो ये है any other assets. Any other assets से मुराद इन सब के अलावा कोई मोबाइल है, कोई कंप्यूटर है, आपके पास घर पे कोई अच्छी या कोई यूनिक चीज़ ऐसी पड़ी है जिसकी प्राइस बहुत ज़्यादा है मार्केट में, उसको आप डिक्लेयर करना चाहो तो ये एनी अदर एसेट्स, ये जो कॉलम एनी अदर एसेट्स, इसको लेके इसके सामने देखें तो ये स्टार का आइकन बना है, इसको आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप लिखते हैं कि मिसाल के तौर पर इनके पास मोबाइल है, उसको मैं ओके करता हूँ, यहाँ पे मैं उसकी प्राइस लिख देता हूँ छत्तीस हज़ार और इसको मैं दो दफ़ा कैलकुलेट दबाऊँगा तो ये यहाँ पे इसकी जो वैल्यू है वो हमने डिक्लेयर कर दी है। वो वैल्यू बनती थी पैंतीस हज़ार, सॉरी ये पैंतीस हज़ार थी, इसका पैंतीस हज़ार कर देते हैं। अभी देखें, अभी मैंने अपने एक्सपेंसेस शेयर कर दिए, अभी मैंने अपने एसेट्स डिक्लेयर कर दिए हैं। अभी हमने इसको करना रिकनसाइल। रिकनसाइल में आए तो यहाँ पे जो पिछले साल की अमाउंट थी वो हमने लिखना है तीन लाख साठ हज़ार आठ सौ छियासठ, ये पिछले साल की थी, ये मैंने इसको यहाँ पे लिख दिया। नेक्स्ट आपने क्या करना है, इसको ज़रा समझ लें। ये देखें यहाँ पे ये लिखा है income declared as per return for the year subject to normal tax, यानी आपने जो अपने Income डिक्लेयर की है नॉर्मल Tax के लिए उसको आपने यहाँ पे डिक्लेयर करना है। वो आप कहाँ से लोगे, उसके लिए आपने जाना वापस कंप्यूटेशन पे और यहाँ पे ये जो वैल्यू लिखी है इसको आपने कॉपी करना है, वापस आना है नेट एसेट्स पे और यहाँ पे आके इसको आपने पेस्ट कर देना है और यहाँ से दो दफ़ा कैलकुलेट दबा देना है। अभी देखें तो ये उनतीस हज़ार आठ सौ रुपये का यहाँ पे फ़र्क आ रहा है। ये फ़र्क इसलिए आ रहा है अभी हमने अपने एसेट्स कुछ कम डिक्लेयर किए हैं, इनको एसेट्स को बढ़ाना पड़ेगा। अगर तो ये माइनस में होगा तो आपने अपने एसेट्स बढ़ाने हैं, अगर प्लस में होगा तो आपने एक्सपेंसेस बढ़ाने हैं। या समटाइम्स ऐसे होता है एक्सपेंसेस या ये एसेट्स को थोड़ा सा जमा नफ़ी ऊपर नीचे करने से ये क्लियर हो जाता है। अभी ये उनतीस हज़ार आठ सौ है, इसको हम एसेट्स में जाके यहाँ पे बढ़ा देते हैं। यहाँ पे मिसाल के तौर पर मैं ये एनिमल में डाल देता हूँ, इसका कितना था उनतीस हज़ार आठ सौ, मैं यहाँ पे डिक्लेयर कर देता हूँ अभी इसको ये उनतीस हज़ार आठ सौ था। ये जस्ट आपको समझाने के लिए कि आपने इसको किस तरह से इसको वैल्यू को बराबर करना है। तो ये देखें जी, ये हो गया बिल्कुल ज़ीरो। ज़ीरो होने का मतलब यही है भी अपनी जो पूरी कैलकुलेशन थी वो बिल्कुल ठीक बैठ गई है। अभी आपने क्या करना है, ये जो जितने टैब्स हैं ये सब आपने छोड़ के अगर चाहें आप तो एट्रीब्यूट्स में आकर अपना रेजिडेंट स्टेटस जो है ये वाला रेजिडेंट स्टेटस, इसके आगे इसको चूज़ करके आप रेजिडेंट सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है, अगर आप नहीं देना चाहते तो रहने दें। इसके बाद आपने फाइनली इस वेरिफिकेशन टैब पे आना है। यहाँ पे आके आपने अपनी वेरिफिकेशन पिन देनी है। अगर आपको अपने वेरिफिकेशन पिन का नहीं पता तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वो देख लें वीडियो। अगर नहीं पता चल रहा तो सिंपल आपने अपने आई आर आई एस के डैशबोर्ड पे वापस जाना है और यहाँ पे बना होता है चेंज पिन का एक बटन बना होता है, उसे क्लिक करें और अपनी नई पिन बना लें। जैसे ही आप यहाँ पे पिन एंटर करेंगे, पिन को वेरीफाई करेंगे तो ये देखें कोड वेरीफाइड सक्सेसफुल है।
अब हमारा काम जो है वो हो गया है कंप्लीट। यहाँ पे आपने इसको एक दफ़ा सेव करना है। सेव करने के बाद आपने सिंपल यहाँ पे इसको सबमिट कर देना है, आपकी रिटर्न जो है वो फाइल हो जाएगी प्रॉपरली। मगर यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि अभी क्योंकि ये जून का महीना चल रहा है और FBR ने ये सारा सीन जो है हमें अलाउ किया हुआ है कि हम इसको अपना डाटा कैलकुलेट करके इस यहाँ पे आई आर आई इसमें सेव कर लें और इसको एज ए ड्राफ्ट अपने पास रख लें। जैसे मैंने अभी सेव कर लिया ना, ये सेव हो गया। इसको मैं बंद कर देता हूँ, वापस आ जाता हूँ। और इन्होंने बताया FBR ने कि फर्स्ट जुलाई 2021 से वो सबमिशन लेंगे, यानी आपके Tax Return आपको सबमिट करने के लिए इजाज़त देंगे। तो जैसे ही अब फर्स्ट जुलाई 2021 आएगी, आप वापस आओगे अपने ड्राफ्ट्स में, अपना यही फॉर्म ओपन करोगे, इसको एडिट करोगे और एडिट करने के बाद यहाँ पे सिंपल आपने अपने वेरिफिकेशन वाले टैब में वापस आ, यहाँ पे दोबारा से आपने अपनी वेरिफिकेशन पिन देनी है, इसको वेरीफाई पिन दबाना है, वेरीफाई हो जाएगा। और यहाँ से सिंपल आपने ये सबमिट का बटन दबाना है, आपकी Tax Return सबमिट हो जाएगी। तो दोस्तों ये था एक पूरा तरीका अपने Income Tax Return 2021 को फाइल करने का for salary person, teachers, government employee या Private Salary Person, कि वो किस तरह से प्रॉपरली अपनी Tax Return फाइल कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए ज़रूर फ़ायदेमंद साबित होगी। मज़ीद अगर आपको कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने से आपका कोई नुकसान नहीं होने वाला, लेकिन कभी ना कभी कहीं ना कहीं आपका फ़ायदा ज़रूर हो जाएगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।